पांच जी क्या है और उसका क्या मतलब है पांच जी सिलूलिर नेटवर्क्स की पांचवी नसल है और ये तवके की जाती है कि अब तक बनाए गए तेज तरीन वाइरलीस टिकनालोजी में से एक है पांच जी वाइरलीस टिकनालोजी का मतलब ये है कि आपको तेज डाउनलोड मिनिट के बजाए सेकंड में चार के फिल्म डाउनलोड करने का तसवर करें और आपके काम करने और खिलने के तरेका कार पर बहुत ज्यादा असरात मर्तब होंगे जी के दर्मियान क्या फर्क है? सीधे सादे, पांच जी बड़े पीमाने पर समझा जाता है कि वो चार जी से ज्यादा तेज, तेज और मोसर है उसने मोबाइल डेटा की रफ्तार का वद्दा किया है जो सार्फीन के लिए फिलहाल दस्तियाब होंबरार पैन नेट वर्क से कहीं ज्यादा आगे बढ़ जाएगा, हर सेकिंड में एक सो गीगाबर्ट्स तक की रफ्तार के साथ, पांच जी चार जी से एक सो गिना ज्यादा तेजी से तियार होगा अगर्चा पांच जी खतरनाक होगा, अगर्चा पांच जी हमारी रोज मरा की जिन्दगी को बेहतर बना सकता है, लिकिन कुछ सार्फीन ने सहत के अमकानी खतरात के बारे में तश्वेश का इजहार किया है, उन में से बहुत से खच्छात पांच जी से ज्यादा मेटर वियो तावकारी के इस्तेमाल से ज्यादा है, यह आइनाजंग तावकारी है जो खतरनाक है क्योंकि उससे कैमियाई बिंदन टोट सकते हैं, या मुझे पांच जी के लिए एक नए फोन की जरूरत है, आपको पांच जी फोन खरीदिने की जरूरत नहीं है, और पांच जी फोन खरीदिने की जरूरत है, दरह पेकत आपको 2020 में भी किसी की जरूरत नहीं होगी, वेरेजोन के सीई-ओ ने कहा कि उसका नेट वर्प 2020 तक सिर्फ अमरीकी नसिफ हिस्से का हाता करेगा, पांच गराम्स के मुनफी असरात क्या हैं, असरात में कैंसर का खतरा बढ़ जाना, सेलोलिर तनाओ, नकसान देह फ्री रेडिकल्स में इजाफा, जिन्याती नकसानात, तवलीदी, निजाम की साखती और फंक्शनल तबदिलियां, सीखना और मेमूरी की कमी, आसाबी अवार्ज और इंसानों में अमूमी फिलाहो बहबूत पर मुनफी असरात शामिल है, पांच जी दुनिया को कैसे बदलेगी, पांच जी में अपकरेट करने से शहरों को मजीद, लाखों IOT डेवाइस का डेटा संभालने और कम ताकत वाले सेंसर नसब करने की इजाज़त मिलेगी जो मुतबादल की जरूरत के बगएर गज़शता बरस चल सकते हैं उससे ट्रेफिक के बहाओ, हवा के मौयार, बिजली के इस्तेमाल, अवांग, कुछ को जहानत से संभालने की उनकी सलाहियत में इजाफा होगा मुझे पांच जी नेटवर्प की जरूरत क्यूं है, हमें पांच जी सिलूलिर सर्विस की जरूरत क्यूं है, चूंकि ये आदाद वो शुमार को ज्यादा मोसर अंदाज में मंतखल करता है, लहाज़ा पांच जी चालीस किनातेज रफ्तार और मौजुदा चार जी मौयार से कम वक्फे से दोचार होने की सलाहियत रखता है, ये रफ्तार खुदमफ्तार कारों के लिए बहुत जरूरी है, जहान हादसात से बचने के लिए बरवक्त फैसले करने की जरूरत है, उिल्पser पांच जड़े साउ से बचने की साउना के लुदमफ्तार अलीकर लुदमफ्तित के लिए ज Means।े से और समे सब्सक्र का जिल्बस